लेकिन इस मैच को देखते हुए मैं यही कहूंगा कि अभिषेक नंबर तीन ही खेलेंगे। हंड्रेड लगाया था इसलिए आप उनको प्लेइंग इलेवन से ड्रॉप नहीं कर सकते। लेकिन मैं चाहता हूं कि sanju samson को थोड़ा बैटिंग करने का ऊपर मौका मिले, क्योंकि वो लंबे टाइम से team india के साथ है। अगर आप वो टॉप ऑर्डर का बैट्समैन पांचवें छठे नंबर पर आके बैटिंग करेगा, वो भी सिर्फ गिनी चुनी बॉलों के लिए, तो वो डिजर्व नहीं करते हैं। ऋतुराज गायकवाड़ को आप नंबर चार खिला रहे हैं, जो जिसके मैं खिलाफ हूँ।
हम्म, अच्छा अखिल भाई, आप रवि बिश्नोई को कैसे देखते हैं? कैसा गेंदबाज जो मैन ऑफ the match भी रहे थे और कंटिन्यू अच्छा कर रही सीरीज में, अगर आप पूछे ना सेंटर ऑफ अट्रैक्शन कौन है, तो मैं रवि बिश्नोई कहूंगा, क्योंकि लगातार दो मैचों में वो ऐसे छह विकेट उनके हो चुके हैं। तीसरे मैच में विकेट नहीं मिला, लेकिन जो फ्लाइंग कैच पकड़ा था उन्होंने, आउटस्टैंडिंग कैच पकड़ा था ब्रायन बेनेट का। बिश्नोई को कैसे देखते हैं आप?
यार बिश्नोई को हमेशा देखना पड़ेगा कि इस गेंदबाज को चहल के ऊपर रखा गया है।
जी।
हमेशा युजवेंद्र चहल के ऊपर इनको मौका मिला है, चाहे अफगानिस्तान सीरीज की बात कर लें स्टार्टिंग में जो खेली गई थी साल के, और वर्ल्ड कप में भी वो कंटेंशन में थे। हालांकि आईपीएल उनका उतना अच्छा नहीं गया आखिरी का फेज, क्योंकि आईपीएल की शुरुआत बड़ी अच्छी की, लगातार तीन विकेट ले रहे थे, चार विकेट ले रहे थे, थ्री पर फोर पर लगातार ले रहे थे, लेकिन उसके बाद उनका ग्राफ थोड़ा नीचे गिरता चला गया। लखनऊ का परफॉर्मेंस भी डिप हुआ था, वो कहीं ना कहीं डिसएडवांटेज रहा कि वो वर्ल्ड कप की टीम में जगह नहीं बना पाए। उधर दूसरी ओर बात करें चहल की, तो उन्होंने अच्छा परफॉर्मेंस भी किया, उनकी टीम भी प्लेऑफ में पहुंच गई, उसका एडवांटेज उनको मिला कि वो वर्ल्ड कप खेल गए। हालांकि प्लेइंग इलेवन में खेलने का मौका नहीं मिला, लेकिन अगर फ्यूचर को देखें ना मोनू, तो 2026 के वर्ल्ड कप को देखते हुए, श्रीलंका टूर को देखते हुए, रवि बिश्नोई के पास अपर एज है, उनके पास आ, कहीं ना कहीं एडवांटेज मिल रहा है उनको। चहल थोड़ा पीछे रह जाते हैं, इसलिए मुझे लगता है कि चहल साइड हो जाएंगे। कुलदीप और रवि बिश्नोई की आपका देखते हैं कि फ्रंट लाइन स्पिनर आपके आगामी वर्ल्ड कप को देखते हुए टीम नहीं तैयार की जाएगी।
जी बिल्कुल अखिल भाई, ये बहुत सारे लोग जानना चाहते थे कि भाई जो इंडिया का स्कीम ऑफ थिंग्स में, क्योंकि देखिए जडेजा अब रिटायरमेंट ले चुके टी ट्वेंटी में, जो अगला स्पिनर इंडिया का कौन होगा?
ले चुके हैं
हालांकि कुलदीप यादव भी कम करेंगे, लेकिन कुलदीप यादव के बजाय जो दूसरा स्पिनर होगा वो अखिल भाई ने साफ कर दिया कि वहां पर रवि बिश्नोई आपको नजर आएंगे।
बिश्नोई।
लेकिन जो दूसरी टीम है, अब जिम्बाब्वे की टीम के लिए देखिए करो या मरो का मुकाबला है, उनका जो पॉसिबल प्लेइंग इलेवन हम आपको दिखा रहे हैं, इसमें कई अच्छे नाम है। इनोसेंट का ये पता नहीं क्या किया, नाम इनका ऐसा है और इन्होंने लगातार दो मैचों में बड़ा डिसअपॉइंट किया है। ब्रायन बेनेट ये एक स्टार इस टीम के लिए अच्छा स्टार्ट देते हैं, लेकिन उसको बड़ी इनिंग में वो यूटिलाइज नहीं कर पाते और इसीलिए थोड़ा स्ट्रगल करती है इनकी टीम, क्योंकि ऊपर से रन आ जाए फिर जिम्बाब्वे अच्छा करता है। लेकिन भाई इनकी बैटिंग जो रिवॉल्व करती है ना सिकंदर रजा के आसपास ही करती है। सिकंदर रजा रन बना दें फिर इस टीम की बल्ले बल्ले है। और वेलिंगटन मासाकाजा भी हैं और बॉलिंग में अगर देखें मुजरबानी ने बड़ी जबरदस्त गेंदबाजी की और विकेट टेकिंग गेंदबाज हैं और पावर प्ले में अच्छा गेंद करते हैं, चतारा अच्छी गेंदबाजी करते हैं। डायन मायर्स पिछले मैच के हीरो 65 बनाए थे और नोट आउट आए थे, लेकिन मैच नहीं जिता पाए थे। अखिल जी, इस टीम में आपको क्या कमी लगती है और इनकी सबसे बड़ी ताकत क्या है?
इस टीम की सबसे बड़ी ताकत है इस टीम का बैटिंग ऑर्डर, वो भी सिकंदर रजा कप्तान कप्तान क्योंकि बल्लेबाजी भी करता है, फील्डिंग अच्छी करता है, कप्तानी अच्छी करता है, बैटिंग अच्छी है, बॉलिंग अच्छी है, हर मैच में शुभमन गिल को भी आउट कर रहे हैं, चार या पांच विकेट ले चुके हैं। इस टीम के लिए सबसे बड़ी पॉजिटिव सिकंदर रजा है। इस टीम की सबसे बड़ी कमजोरी है कि बल्लेबाज रन नहीं बनाते, एक्सपीरियंस बहुत है और ऐसे नहीं कि इंटरनेशनल क्रिकेट नहीं खेलते, इंटरनेशनल क्रिकेट में काफ़ी एक्टिव है, टी क्रिकेट में काफ़ी एक्टिव है, क्योंकि फ्रेंचाइजी क्रिकेट बॉल कहते हैं। मधवेरे स्टार्टिंग के दो मैचों में चौंसठ रन थे, अच्छी बल्लेबाजी अच्छी हिटिंग करते हैं, स्ट्राइक रेट इनका हमेशा एक सौ चालीस के ऊपर का रहता है, लेकिन दोनों मैचों में कुछ नहीं कर पाए, तीनों मैचों में कुछ नहीं कर पाए। इनोसेंट काया हर मैच पहले शुरुआती दो मैचों में मुकेश कुमार ने इनको क्लीन बोल्ड किया है। तीसरे मैच में तो जगह भी नहीं बन पाई थी टीम में, लेकिन एक्सपीरियंस प्लेयर हैं और अगर जिम्बाब्वे को कम करना है तो उनको खेलना पड़ेगा। इनकी बॉलिंग में बड़े बड़े नाम है मोलू, टेंडे चटारा, मुजरबानी, मसाकाजा, ये लंबे समय से खेलते आ रहे हैं। अब इनको मोर्चा संभालना पड़ेगा क्योंकि जिम्बाब्वे एक अच्छी टीम है और मैं चाहता हूँ कि वो अच्छा करे और इंडिया को थोड़ी बहुत तो कॉल दे यार, फाइट दे।
बिल्कुल, लेकिन दो सिंपल सवाल है अखिल भाई, एक तो ये है कि सीरीज लाइन क्या होगी, या फोर वन या थ्री टू, या और दूसरा सवाल आपसे ये है कि जो चौथा टी ट्वेंटी मैच है, क्या जिम्बाब्वे सच में कम बैक करेगा लगता है आपको?
जी।
और इंडिया को एक थ्रेट अगर आप दें, भाई ये मोनू थोड़ा थ्रेट रहना पड़ेगा इंडिया को, थोड़ा बचकर रहना होगा इस खिलाड़ी से।
नहीं, थ्रेट तो मुझे लगता नहीं कोई होने वाला है जिम्बाब्वे की ओर से, और मैं चाहता हूं कि जिम्बाब्वे कमबैक करे, लेकिन फिर भी at the end score line four one ही होगा। आप बताइए स्कोर लाइन।
यार मैं भी फोर वन के साथ ही जा रहा हूँ, क्योंकि जिम्बाब्वे ने उस तरीका जैसे पहला मैच जीता ना, तेरह रन से हरा था इंडिया को, उसमें वो स्पिरिट दिखी थी, लेकिन बाद में आते आते धीरे धीरे ना बहुत ज़्यादा डिक्लाइन हुआ है जिम्बाब्वे की टीम। और उनमें एक वजह है दोस्तों, बार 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 कह रहा हूँ ये बात, सिकंदर रजा वो रन नहीं बनाए, विकेट से गेंदबाजी से अच्छा कर रहे, विकेट ले रहे हैं, लेकिन रन कब बनाएंगे सिकंदर रजा? ये है भाई, रजा तभी आएगा मजा जब रन बनाओगे आप। तो देखिए दोस्तों, हमने आपको प्लेइंग इलेवन बताई, दोनों टीमों की ताकत कमजोरियां बताई आपको, और अगर इंडिया में कोई एक चेंज होगा तो शायद हो सकता है गेंदबाजी विभाग में आप इंडिया देख सकती है, आवेश या मुकेश में से किसी एक को मौका मिल सकता है। लेकिन दोस्तों आप बताइए आपकी क्या प्रेडिक्शन रहने वाली है, फोर वन या थ्री टू, ये हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। और अभी तक अगर आपने न्यूज नेशन और News Nation Sports को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट कर लीजिए।